सूप्रभाद आजकशलोक अर्थाट मनिश्यों की शरीर का विनाश करने के लिए पहला शत्रू शरीर में स्थित क्रोध है लकडियों में रहने वाली अगनी जैसे लकडि को जला देती है उसी प्रकार देह में स्थित क्रोध शरीर को जला देता है गुणा गुणगेश्यो गुणा भवन्ति ते निर्गुणं प्राप्या भवन्ति दोशा अर्थार्थ गुण जब तक गुणी व्यक्ति के पास रहता है वह गुण होता है वही गुण जब निर्गुण व्यक्ति को प्राप्त हो जाता है तो वह दोश बन जाता है जिस प्रकार नदी का जल जब तक नदी में रहता है वह पीने योगे होता है परन्तु जब वह समुंदर में मिल जाता है तो वह पीने योगे नहीं रहता अर्था खारा हो जाता है